Hello everyone, welcome back to GDC PHARMA JOBS. Myself Pratyush sir आपको उस चैनल पर है जहां आपको फार्मा रिगार्डिंग सभी प्रकार के जॉब अपडेट, नोटिफिकेशन अपडेट और वैकेंसी अपडेट्स मैं आए दिन प्रोवाइड करवाता रहता हूं। जी हाँ, आज का ये वीडियो मैं इसलिए क्रिएट कर रहा हूं ताकि मैं आप सभी को ये एक स्ट्रेटजी दे सकूं। मेरा यही मोटो है कि मैं हमेशा आप तक ऐसे इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल वीडियोस लेकर आता रहूं जिससे आपकी हेल्प आपके एग्ज़ाम preparation के लिए होता रहे। आज अपन बात करने जा रहे हैं Railway Pharmacist में जैसा आपका फार्मा पार्ट है जिसमें से 70 क्वेश्चंस आने जा रहे हैं, मेजर पार्ट तो वही हुआ, 100 में से 70 क्वेश्चन फार्मा से ही रहेंगे। तो इन सभी फार्मा पार्ट्स में हमें क्या पढ़ना है, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक हो सकते हैं हमारे किस सब्जेक्ट से, उसके अंदर हमें क्या पढ़ना है, ये चीज़ मैं आपको वर्बली बोलूँगा। तो कोशिश करना कि इस वीडियो को लास्ट तक देखना और जब भी इस वीडियो को रीड आउट कर रहे हो, जब भी इस वीडियो को देख रहे हो, ज़रूरी नहीं है कि अभी तुरंत देखो, अगर अभी आपके पास समय नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, वीडियो को सेव करके रख लेना अपने पास। लेकिन जब भी देखोगे ना, अपने सामने एक कॉपी और पेन लेना, भले ही हाई स्पीड में देखो कोई दिक्कत नहीं है, वन एक्स टू एक्स में देख लो, लेकिन वीडियो को स्किप मत करना क्योंकि यहाँ पर सारे पॉइंट्स एक दूसरे से कोरिलेटेड रहेंगे। ठीक है, तो ज़रूर से नोट डाउन करते हुए चलना, जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स यहाँ पर बताऊंगा उन्हें नोट डाउन करते हुए चलना। तो बेसिकली यहाँ पर यही बात करेंगे कि क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, और एक Master strategy भी आपको बताऊंगा। पावर ऑफ रिवीजन यहाँ पर बताने जा रहा हूँ, ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, कुछ ऐसे अच्छी किताबों के बारे में बताने जा रहा हूँ जिससे आप अपना preparation बहुत सटीक, बहुत मजबूत कर सकते हैं। और ऐसा ही एक और वीडियो भी आएगा, आपको एक दो दिन में ही देखने को मिल जाएगा, कैसे आपको नॉन फार्मा पार्ट को पढ़ना है। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं फार्मा पार्ट के साथ। लेकिन एक बार Exam pattern में आपको बता देना चाहता हूँ, 70 क्वेश्चन आपके फार्मा से और 30 क्वेश्चन आपके नॉन फार्मा से यहाँ पर है। सबसे पहले इसके सिलेबस की बात करते हैं। फार्मेसी में सिलेबस क्या है और इसमें आपको क्या पढ़ना है ये मैं आपको बता देना चाहता हूँ। जैसे human anatomy and physiology, pharmaceutical analysis, ceutics, remedial biology, pharmaceutical inorganic chemistry, remedial mathematics, pharmaceutical organic chemistry, biochemistry, pathophysiology, computer application in pharmacy, मतलब कंप्यूटर सॉफ्टवेयर से यहाँ पर रहेंगे। इन्वायरमेंटल साइंस आ रहा है, physical pharmaceutics, pharmaceutical microbiology, engineering medicinal chemistry, pharmacology, pharmacognosy, phytochemistry, industrial pharmacy, pharmaceutical jurisprudence, herbal drug technology, biopharmaceutics, pharmacokinetics, pharmaceutical biotechnology, quality assurance and pharmacy practice. अच्छा, अब जरा सा ये ध्यान देंगे, आपको ये सारे सब्जेक्ट्स पढ़ने की ज़रूरत नहीं है।
अगर आपको लग रहा है कि इतना बड़ा सिलेबस आप नहीं पढ़ पाओगे तो बिल्कुल मत परेशान होइए, आपको मैं यहाँ पर हाईलाइटेड बता रहा हूँ। मैं अब मेरा पेन जहाँ पर चलेगा, जिस सब्जेक्ट के पास मैं अंडरलाइन करूँगा, हाईलाइट करूँगा, उस सब्जेक्ट को आपको मेन फोकस करना है। जैसे ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी, चलिए फार्मास्यूटिकल एनालिसिस की बात करें, फार्मास्यूटिक्स की बात करते हैं, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बात करते हैं, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बात करें, आपका आ रहा है इन बायोकेमिस्ट्री, इन आपका पैथोफिजियोलॉजी की बात करते हैं, pharmaceutical microbiology, medicinal chemistry, pharmacology, pharmacognosy, industrial pharmacy, jurisprudence. That's all. इस स्लाइड में अगर आप इतने ही सब्जेक्ट्स को अच्छे तरीके से कर जाएं तो आपका 60 टू 70% preparation हो जाएगा। इस स्लाइड में जितने सब्जेक्ट्स बताए गए हैं जिनको मैं हाईलाइट किया हूं, अगर आप इन पर मेन फोकस करते हैं तो मैक्सिमम से मैक्सिमम आपका preparation हो जाएगा बिल्कुल। बाकी जैसे remedial biology, remedial maths, computer application, environmental science, physical pharmaceutics, engineering हो रहा है, herbal drug technology, biopharmaceutics, biotechnology, pharmacy practice, quality assurance, अगर आप इनको बहुत, अगर बाकी सभी सब्जेक्ट्स के कंपैरिजन में अगर आप इन पर बहुत कम ध्यान देते हैं तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। हाँ, ऐसा नहीं कि बिल्कुल पूरी तरीके से छोड़ दिया जाए, ठीक है। आप इन सभी छोटे-छोटे सब्जेक्ट्स के लिए एक टेस्ट लगा सकते हो। कई बार क्या होता है उसके लिए पूरा किताब पढ़ने का मन नहीं करता, ठीक है, तो आप इनके लिए छोटे-छोटे सब्जेक्ट्स के लिए आप चाहो तो एक टेस्ट लगा सकते हो। टेस्ट के द्वारा, एमसीक्यूज के द्वारा इनका preparation कर लेना। बाकी इनकी मैं बात करता हूँ, जैसे ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी भैया बहुत इंपॉर्टेंट है। एचएपी, अभी जो स्टूडेंट्स जिन्होंने जीपैट क्वालिफाई किया है 2024 में, उन्होंने ये चीज़ देखा होगा कि एचएपी का अब धीरे-धीरे वेटेज बढ़ रहा है। इस बार एचएपी के क्वेश्चंस बहुत सारे देखने को मिले थे जीपैट के एग्जाम में, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है एचएपी, ध्यान रखना, इसे बिल्कुल भी ह-, हल्के में लेने की गलती मत करना। यहाँ से बहुत बेसिक क्वेश्चंस निकल कर आते हैं, ठीक है। और अगर आप इन क्वेश्चंस को नहीं बना पाओगे तो बहुत ज़्यादा रिग्रेट फील होगा, तो एक बार रिवाइज करना जरूर से एचएपी को। फार्मास्यूटिकल एनालिसिस कुछ ज़्यादा खास करने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर, क्योंकि फार्मासिस्ट लेवल का है, तो इट में भी चांसेस है कि यहाँ पर आपका, अ, जितने टाइट्रेशन से क्वेश्चन हो सकते हैं, क्रोमेटोग्राफी से हो सकता है, और इक्का दुक्का स्पेक्ट्रोस्कोपी से निकल कर आ सकता है, ठीक है। बाकी मेन आपको फोकस टाइट्रेशन और क्रोमेटोग्राफी पर ही करना है। फार्मास्यूटिक्स की बात करनी चाहिए, फार्मास्यूटिक्स में तो यहाँ पर अपन इंडस्ट्रियल फार्मेसी की मैं बात करूँ, यहाँ अगर इंडस्ट्रियल फार्मेसी की बात करते हैं, फार्मास्यूटिक्स में तो सात सब्जेक्ट आ जाते हैं, इन्हें छोड़िए, अभी इंडस्ट्रियल फार्मेसी की मैं बात करता हूँ। यहाँ पर आपका मेन टॉपिक क्या हो जाएगा, लिखते हुए चलना, आपका यहाँ पर आ रहा है लिक्विड डोजेज फॉर्म्स, जिसमें आपको मेन फोकस करना है इमल्सन और सस्पेंशन पर। और उसके बाद आपको सेमी सॉलिड्स देखना है, सपोजिटरीज देख लेंगे अच्छे तरीके से, टैबलेट, कैप्सूल देख लेंगे। अब माइक्रो कैप्सूल छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एरोसॉल्स की बात करें, स्टेरिलाइजेशन और स्टेराइल प्रोडक्ट इतना देख लिए। एनडीडीएस एक देख लेना क्योंकि आपके सिलेबस में एनडीडीएस भी दिया हुआ है। इतना बस आपको करना है इंडस्ट्रियल फार्मेसी में, इसके अलावा नहीं करेंगे तो भी एक बार के लिए चल सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बात करें जी, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में अधिकतर यहाँ पर क्वेश्चंस आपके एंटा एसिड साइड से आते हैं, गैस्ट्रो वाले जो ड्रग्स हैं, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल एजेंट्स हैं, वहीं से क्वेश्चन अधिकतर हमें देखने को मिले हैं। टॉपिकल प्रोडक्ट्स से अधिकतर देखने को मिले हैं, तो ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। केमिकल फार्मूला याद रखना, उनका यूजर्स ज़रूर से याद रखना, ठीक है। चलिए ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से क्वेश्चंस होते हैं मान रहा हूं, लेकिन फार्मासिस्ट एग्जामिनेशन में बहुत ही कम क्वेश्चंस यहाँ पर देखे गए हैं, तो आप हल्का फुल्का इसका preparation करें। अगर आपका स्ट्रांग है तो बिल्कुल करें बहुत अच्छे तरीके से, और अगर, अगर आपको लग रहा है कि आपका केमिस्ट्री बहुत ही ज़्यादा वीक है, आप केमिस्ट्री नहीं कर पा रहे हो, ऑर्गेनिक तो बिल्कुल भी नहीं हो पा रहा है, तो प्लीज़ स्मार्टली काम करो, अभी छोड़ दो ऑर्गेनिक, मत पढ़ो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन उसके बजाय उसके कंपैरिजन में किसी दूसरे सब्जेक्ट को अच्छा खासा मजबूत बनाओ, तब जाकर आपके क्वेश्चंस चू-, नहीं चूकेंगे, ठीक है। ऑर्गेनिक स्किप कर सकते हो, दूसरे सब्जेक्ट को अच्छे तरीके से करना। बायोकेमिस्ट्री बिल्कुल, बायोकेमिस्ट्री, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स, एंजाइम्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लिपिड पार्ट्स, ये यहाँ से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। फिजियोलॉजी की बात करें तो सेल इंजरी का मैकेनिज्म सारा, ये सभी इंपॉर्टेंट बन जाता है, ठीक है। कंप्यूटर एप्लीकेशन छोड़ भी सकते हैं। फार्मास्यूटिकल माइक्रोबायोलॉजी कुछ नहीं जी, आप, आपने इंट्रोडक्शन पढ़ लिया, आपने स्टेनिंग पढ़ लिया, बैक्टीरिया पढ़ लिया, वायरस पढ़ लिया, दैट्स ऑल, इतना कर लिया तो बहुत है। और स्टेरिलाइजेशन जो कि आप यहीं पर पढ़ लिए रहोगे, यहाँ भी आप देख सकते हो, ठीक है। इसके अलावा ज़्यादा डीप घुसने की जरूरत नहीं है। फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग स्किप कर भी सकते हो, अगर पढ़ना भी है तो साइज रिडक्शन, साइज सेपरेशन पढ़ लेना, हल्के फुल्के चीज़ें ड्राई पढ़ लेना, ड्राइंग, एक्सट्रैक्शन, फिल्ट्रेशन, बस ज़्यादा कुछ परेशान होने की जरूरत नहीं है। मेडिसिनल केमिस्ट्री फार्माकोलॉजी के साथ साथ कवर कर लोगे बिल्कुल आसान तरीके से, हल्का फुल्का स्ट्रक्चर का उसका बेसिक रिंग जरूर से देखना है यहाँ पर। हाँ, बाकी तो अधिकतर चीज़ें आपकी फार्माकोलॉजी में कवर अप हो जाएंगी। भैया फार्माकोलॉजी, फार्मास्यूटिकल, आपका इंडस्ट्रियल फार्मेसी, फार्माकोग्नोसी, एचएपी, ये आपका स्ट्रांग होना चाहिए। फार्माकोलॉजी तो पूरा ही पढ़ना है, मैं एक भी चैप्टर स्किप करने नहीं बोलूँगा फार्माकोलॉजी का, क्योंकि ये भैया ऐसा सब्जेक्ट है कि कहीं से आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। फार्माकोग्नोसी मेन फोकस करना, फार्माकोग्नोसी में इंट्रोडक्शन पोर्शन को Alkaloid, glycoside, volatile oil, resin, tannin, लगभग लगभग सारा यहाँ पर कवर अप हो ही जाता है, ठीक है, ये देख लेंगे। और केमिकल टेस्ट को तो अच्छे से ध्यान रखना, chemical test, identification test direct question आता है जी यहाँ पर। फार्मास्यूटिकल जूरिस्प्रूडेंस की बात करें, जूरिस्प्रूडेंस में तो आपको ऐसे में हाईलाइटेड टॉपिक्स बताना यहाँ पर गलत होगा, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन बहुत सारे इधर उधर से आते ही हैं। जैसे मैं बात करूँ फार्मेसी एक्ट, फिर भी ध्यान रख लेंगे, pharmacy act, drug and cosmetic act यहाँ पर ध्यान रख लेना, इंट्रोडक्शन पोर्शन यहाँ पर ध्यान रख लेना, एनडीपीएस एक्ट ध्यान रख लेना, medicinal medical termination of pregnancy act याद रख लेंगे, मैजिक रेमेडीज एक्ट, ये जो कुछ हाईलाइटेड एक्ट्स हैं यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। चलो अगला यह देख लेते हैं और कौन कौन सा है जी, यहाँ पर देखते हुए चलेंगे। Industrial method of analysis, novel drug delivery system आपने कवर अप कर लिया। इंडस्ट्रियल फार्मेसी में biostatistics and research methodology skip भी कर सकते हैं। सोशल एंड प्रिवेंटिव फार्मेसी एक दिन का सिलेबस है, छोटा सिलेबस, एक दिन में पढ़कर खत्म कर जाओगे। Marketing management, pharmaceutical marketing management, इसे ही डीएसबीएम भी बोलते हैं, तो ये भी छोटा सा ही सब्जेक्ट है डिप्लोमा का, इसे कर, इसे कर लेना, ठीक है। एक एक दो दो क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। फार्मास्यूटिकल रेगुलेटरी साइंस, फार्माकोविजिलेंस आ रहा है यहाँ पर, quality control, standardisation of herbs, computer aided drug design, cell and molecular biology, cosmetic science देख लेना एक आध क्वेश्चन के लिए, experimental pharmacology, advance instrumental techniques और डाइटरी सप्लीमेंट्स एंड न्यूट्रास्यूटिकल्स। ना जी, इस वाले स्लाइड में उतने खास सब्जेक्ट्स नहीं हैं ना, अधिकतर, अधिकतर सिलेबस आपका पिछले स्लाइड में था, इसमें बहुत से ऐसे सब्जेक्ट्स आ रहे हैं, मुझे नहीं लगता कि यहाँ से आपको अच्छा खासा क्वेश्चन मिल सकता है, मिला भी तो इक्का दुक्का ही क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। चलो अगला बात कर लेते हैं। आप चाहे तो इस क्रैश कोर्स से ज्वाइन हो सकते हैं, बिल्कुल जो ही मैंने आपको सिलेबस बताया सेम उसी पैटर्न में यहाँ पर preparation करवाया जा रहा है। सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को यहाँ पर इसी तरीके से कवर अप कर रहे हैं। तो ऐसा होता है ना, एक आप, अगर आप किसी के द्वारा अगर पढ़ रहे हो, आपके सामने एक गाइडलाइन अगर किसी का चल रहा है, किसी के प्रेशर में पढ़ रहे हो, तो वहाँ पर आपकी पढ़ाई बहुत अच्छे तरीके से होती है। तो अगर आप इससे ज्वाइन होना चाहते हैं तो बिल्कुल GDC CLASSES APP में आपको ये कोर्स मिल जाएगा, जाकर ज्वाइन हो जाएंगे। रेगुलर क्लासेस चल रही हैं, recorded video lectures, previous year के क्वेश्चंस, ऑनलाइन Test series और ऐसी बहुत सारी चीज़ें आपको इस बैच में मिल जाएंगी। अब यहाँ पर बात करते हैं करंट सिनारियो की, जो अभी तक अधिकतर स्टूडेंट्स के साथ है कि कहीं ना कहीं सर डर है, इस एग्ज़ाम से रिलेटेड हमें डर है। तो चलिए आज इस डर को भी थोड़ा तोड़ा जाए। डर क्या बोला जाता है? फियर। फियर थोड़ा समझेंगे, एफ ई ए आर। अब इस फियर का दो मतलब निकल सकता है, वो आपके ऊपर है, जैसा आप सोचेंगे वैसा आपके साथ होगा। एक ऐसा फॉरगेट एवरीथिंग एंड रन, ठीक है, सब कुछ भूलकर भग जाना वहाँ पर, मतलब रणभूमि छोड़कर भग जाना, डर जाना। और दूसरा कि सर हमें तो पता है, हमें तो हमारा एम है Railway Pharmacist निकालना, तो हमें कुछ भी करके इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना ही है। तो हम डरने के बजाय सारी चीज़ों को फेस करते हैं और हम चमकते हैं, फेस करेंगे और उसके लिए अपन स्ट्रगल करेंगे। ये आपका मेन मोटो होना चाहिए। सिलेबस देखकर डर गए सो डर गया सो मर गया, ठीक है। अगर डर गए सिलेबस देखकर तब आपके लिए आगे बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि देखिए एक बार अगर आपने डर बना लिया अपने मन में और अगर एक बार आप हार गए तो मन के हारे हार है और मन के जीते जीत है। जो इंसान मन से हार गया वो कभी भी नहीं जीत सकता। अब ये डर कैसे आता है ये बताऊं कैसे आता है। चलो, जैसे अभी आपका कॉलेज कंप्लीट हो गया है, जिन्होंने डिप्लोमा कंप्लीट कर लिया, जिन्होंने बैचलर कंप्लीट कर लिया, घर में बैठे हुए हैं, क्या करते हो जी दिन भर? मोबाइल चलाते हो। अगर मानकर चलो मैंने बोला कि आज से पढ़ना चालू करना है और इस वीडियो को देखकर अगर दो बच्चे भी अगर मोटिवेट होते हैं, उन्हें लगता है कि नहीं सही में करना है, पढ़ना है, और अगर वो कल से ही preparation करना चालू कर देते हैं, दो दिन, चार दिन, छः दिन बढ़िया से पढ़े, सातवें दिन उनका टारगेट था कि आज मुझे टैबलेट कंप्लीट करना है, लेकिन रात में मूवी देखने लग गए, रात में कुछ और करने लग गए, गेम खेलने लग गए, और सुबह जो उनका समय रहता है छः बजे उठने का, उनका टारगेट है कि सुबह छः बजे उठ के पढ़ना है, लेकिन सुबह छः बजे नहीं उठ पाए। अब क्या होता है, पूरे दिन दिमाग में ये चीज़ चलता है कि अगर मैं सुबह छः बजे उठ गया होता तो अभी मैं इतना टॉपिक कर लिया होता, अभी मैं ये टेस्ट दे लिया होता, अभी मैं ये कंप्लीट कर लिया होता, और यही चीज़ें, ठीक है, पूरे दिन भर से लग, लगते रहता है। हर दिन हमें बिल्कुल लेजी लगता रहता है। फिर क्या सोचते हैं कि चलो आज का तो टॉपिक छूट ही गया तो थोड़ा सा घूम के आ जाए, थोड़ा एंटरटेनमेंट किया जाए, मन भटक जाता है। ये आपको नहीं करना है। और मन भटका और पूरा दिन जो आपके पास समय था पढ़ने का, आपने दोपहर का समय, आपने पूरे दिन का समय अगर बर्बाद कर दिया, फिर जहाँ पर शाम होता है ना, जहाँ पर इवनिंग होने वाला रहता है, जो आपको मेनली घूमने का समय रहता है, एंटरटेनमेंट का समय रहता है, उस समय आपको फिर पढ़ना है। अब समझ ध्यान में आता है कि पूरा दिन तो हमने वेस्ट कर दिया, एक दिन हमारा बर्बाद हो गया। अब ओवर थिंकिंग होता है, अब डिप्रेशन होता है, अब बच्चा परेशान होने लग जाता है कि पूरा दिन हमने नहीं पढ़ा, अब टेंशन आ रही है। और ओवर थिंकिंग के कारण, डिप्रेशन के कारण, परेशान होने के कारण रात में भी नहीं पढ़ पाता, वो पूरा दिन उसका बर्बाद हो जाता है। तो कहने का मतलब ये है कि अभी कुछ दिन थोड़ा अपने आप पर ध्यान दो, समय पर ध्यान दो, जो भी आपका टाइम टेबल है उससे बिल्कुल स्टिक होकर रहो।
टाइम टेबल अगर फॉलो नहीं करोगे अभी तो बाद में बहुत दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। चलो कुछ आपको preparation टिप्स यहाँ पर बता देना चाहता हूँ। बिफोर स्टडी, <clears throat> अगर आपने preparation स्टार्ट नहीं किया है तो उसके पहले आपको क्या करना है, पहले तो सबसे पहले आपको एक शेड्यूल बनाना है, अपने लिए एक स्पेस को ऑर्गेनाइज करना है कि आप किस स्पेस में बैठकर पढ़ोगे। अपना गोल यहाँ पर बनाना है कि आपको, आपने कितने मार्क्स टारगेट किए हैं, ठीक है, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है उस पर आपको यहाँ पर पहला प्रायोरिटी देने की ज़रूरत है। ड्यूरिंग स्ट्रेटेजी की मैं बात करता हूँ, ड्यूरिंग जब आप पढ़ रहे हैं उस समय आपको क्या करना है, active learning. Active learning in the sense ऐसा नहीं कि आप पढ़ कुछ और रहे हैं, दिमाग में कुछ और चल रहा है, ठीक है। हमेशा कोशिश करना है कि स्मॉल ब्रेक लेकर चलेंगे, ठीक है। पोडो, <clears throat> पोमोडोरो टेक्निक्स की मैं बात करता हूँ। पोमोडोरो टेक्निक एक ऐसा टेक्निक है जिसमें क्या रहेगा, आधे घंटे का स्लॉट रहता है, 25 मिनट आपको कंटिन्यू पढ़ना है और जहां 25 मिनट कंप्लीट होगा 26 से लेकर 30 मिनट तक, यानी 5 मिनट तक, छब्बीस, छब्बीसवां मिनट से लेकर तीसवां मिनट तक, यानी 25 मिनट के बाद जस्ट 5 मिनट आप रेस्ट करेंगे और उसके बाद फिर से आपको पढ़ना चालू करना है। तो इस टेक्निक को आप अपने शेड्यूल में ज़रूर से डालिए। ज़रूरी नहीं कि हमेशा कंटिन्यू ही पढ़ते रहेंगे, 2 घंटा, 4 घंटा, 6 घंटा, ऐसा नहीं करें। 25 मिनट पढ़ें, 5 मिनट का रेस्ट ले लेंगे, लेकिन उसमें यह कोशिश करना 5 से 10 नहीं होना चाहिए। कई बार क्या होता है कि चलो थोड़ा सा टाइम है, अच्छा बैठ के थोड़ा मोबाइल स्क्रॉल कर लेते हैं, थोड़ा सा देख लेते हैं कुछ रील्स, लेकिन ना, वो 5 मिनट से कब 2 घंटा हो जाता है पता नहीं चलता। यूज़ विजुअल एड्स, कोशिश करना कि ऐसी किताबों को फॉलो करो, चार्ट्स एंड टेबल्स को फॉलो करो, जिससे आप उन्हें लंबे समय तक रिमेंबर करके रख सकोगे। अगर मैं बात करता हूँ थ्योरी पोर्शन की तो वो उतना रिमेंबर हो पाना मुश्किल होता है, ठीक है। ड्यूरिंग एग्जाम डेज, एग्जाम जब आपका चल रहा है, ये भी मैं आपको अभी से, अभी से बता दे रहा हूँ, जब एग्जाम हॉल में आप बैठे हो उस समय आपकी क्या मेंटलिटी होनी चाहिए। पहला तो आपको पैनिक नहीं करना है, किसी भी तरीके से आपको पैनिक नहीं करना है, आपका 100% वहां पर होना चाहिए, मतलब कंप्लीट फोकस आपका एग्जाम में ही होना चाहिए, आपका दिमाग कहीं और नहीं भटकते रहना चाहिए कि आज एग्जाम हो जाएगा, शाम को अपन घूमने जाएंगे दोस्तों के साथ, मूवी जाएंगे, ये सारी चीज़ें एग्जाम के बाद देखिएगा। शांत रहना, क्वेश्चंस देखकर बिल्कुल घबराना मत। कई बार ऐसा होता है कि डिफ़िकल्ट क्वेश्चन भी मिल जाता है तो वहाँ पर आपको पैनिक नहीं करना है और ओवर कॉन्फिडेंस से बचना है। क्या होता है ना, कई बार क्वेश्चन देखते ही इतना ईजी क्वेश्चन तुरंत लगा देते हैं, लेकिन ना, एक बार क्वेश्चन को फिर भी रीड आउट करना, क्या पता कहीं पर एक्सेप्ट लिखा होगा, नॉट लिखा होगा, आपने गलती कर दी और फालतू में आपका एक नंबर चला जाएगा, ठीक है। चलो यहाँ पर देखेंगे स्टडी टेक्निक्स, ठीक है। तो आपको एक्टिव रिकॉल करना है, सेल्फ टेस्टिंग करना है, निमोनिक डिवाइस, निमोनिक्स का यूज़ करते हुए पढ़ते हुए चलना।
ठीक है, जितना ज़्यादा हो सके ट्रिक बनाना अपने लिए, तो ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। और मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि ऑनलाइन टेस्ट आपको देते रहना है। जितना ज़्यादा टेस्ट दोगे, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे, उतना ज़्यादा आप हैबिचुअल हो जाओगे। और यहाँ पर GDC CLASSES APP में ये complete free online test series चल रहा है, आपको किसी भी तरीके का कोई भी चार्जेस पे करने की ज़रूरत नहीं है। ये सारे टेस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे डे वाइज। अपन जैसे यहाँ पर बात करते हैं, आपको कुछ नहीं करना है, simply GDC CLASSES APP download करना है, उसके बैचेस सेक्शन में पहुंचना है, प्लस आइकॉन पर क्लिक करना है और Batch code apply करना है रेल 24। आप इस बैच से ज्वाइन हो सकते हैं। यहाँ पर 12 अगस्त से 18 अगस्त का सिलेबस आप सभी के सामने है। आज है 16 अगस्त। आज की बात करते हैं फ्राइडे फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री, जिसमें ड्रग्स एक्टिंग ऑन एएनएस से यहाँ पर क्वेश्चन आने जा रहे हैं। ठीक है, चलिए ये करते हुए चलेंगे। preparation टिप्स मैं आपके साथ कुछ बता देना चाहता हूँ। जैसे कि सबसे पहला तो भैया अपने को प्रेशर नहीं लेना है, प्रेशर नहीं लेना है। अगर प्रेशर में कुछ काम करने जा रहे हो तो बहुत मुश्किल में फंस जाओगे। अपने दिमाग को जितना ज़्यादा शांत रखोगे उतना ज़्यादा से ज़्यादा आप चीज़ें यहाँ पर ग्रीव कर सकते हो, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें आप यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें आप याद करके रख सकते हो अगर आपने अपने आप को शांत रखा तो। दूसरा क्या होता है, कंपेयर, कंपेयर करने लग जाते हैं कि उस सामने वाले ने इतना पढ़ लिया, या कई बार आपके फ्रेंड्स भी आपको डिप्रेस करने के लिए ऐसा बताते हैं। मैं रियलिटी बता रहा हूँ कि यार मैंने तो फार्मास्यूटिक्स पूरा कर लिया, यार मैंने तो GENERAL SCIENCE पूरा कर लिया, मैंने तो पूरा का पूरा रीजनिंग कंप्लीट कर लिया है, ऐसा सोच के डराने का कोशिश करते हैं। तो आपको कभी दूसरे से अपने आप को कंपेयर नहीं करना है कि उसने इतना कर लिया, मैं अभी भी नहीं कर पाया हूँ, अब क्या करूँ, अब क्या करूँ, ये सोच के आपको परेशान नहीं होना है। ठीक है, क्योंकि एक जो छोटा सा काम, जो एक काम सुई कर सकती है, बड़ी सी तलवार नहीं कर सकती। ठीक है, तो अपने आप को हमेशा एक्टिव रखेंगे, खुद का स्ट्रेटेजी बनाना है, दूसरे को फॉलो करने का ज़रूरत नहीं है, दूसरे से आपको अपने लिए, अपने लिए परेशानी लाने की ज़रूरत नहीं है। डिस्टर्बेंस से अपने आप को दूर रखना, फ्रेंड सर्कल्स और जिस भी तरीके का आपके साथ अभी डिस्टर्बेंस हो रहा है उन सभी को छोड़ते हुए चलो और कुछ समय के लिए यहाँ पर ध्यान दे दो। हर दिन अपने आप को एनालाइज करो और हमेशा एक उम्मीद रखना, ओवर कॉन्फिडेंस मत रखना, उम्मीद बस रखना और उस तरीके से preparation करते हुए चलना, तब जाकर आपका यहाँ पर एक अच्छा खासा रिजल्ट आपको देखने को मिल सकता है। और मैं बात करता हूँ कि आप जो भी पढ़ रहे हो उसको आपको रिवीजन करना है, रिवाइज नहीं करोगे तो सब कुछ भूल जाओगे। मैं तो हमेशा यही बोलूँगा, हफ्ते भर पढ़ो और उसका रिवीजन करो, तभी जाकर आप उसे लंबे समय तक याद कर पाओगे। वो संडे का समय आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। मंडे से सैटरडे तो आप पढ़ोगे, लेकिन संडे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि उस दिन आपको सब कुछ रिवाइज करना है। अब आपको एक सिंपली आपको ना यहाँ पर एक स्टोरी बताता हूँ मैं, स्टोरी से आप समझ जाओगे रिवीजन कितना इंपॉर्टेंट है। जैसे इस बंदे का यहाँ पर मिशन है कि मुझे आरआरबी कंप्लीट करना है, ठीक है। इसने स्टार्टिंग में 80% सिलेबस कवर अप कर लिया, ठीक है, खुश है, बहुत एक्साइटेड है कि ऑलमोस्ट सारा सिलेबस मेरा कंप्लीट हो गया है। अब एग्जाम है इसका दिसंबर में और अभी ये नवंबर का समय चल रहा है। नवंबर में पर्सन आराम कर रहा है, चलो अभी तो एक समय बच, एक महीना पूरा बचा हुआ है, तो क्यों ना थोड़ा सा पार्टी कर लिया जाए, थोड़ा चिल कर लिया जाए, दोस्तों के साथ एक्स्ट्रा टाइम में थोड़ा घूम फिर लिया जाए। अब क्या होगा पता है, जब एग्जाम बैठते हैं तो उस समय पर्सन यही बंदा कंफ्यूज होने लग जाता है, क्योंकि इसने रिवीजन किया ही नहीं। इसने जो पहले पढ़ा था एक महीने के मजाक मस्ती में, एक महीने के पार्टीज में, इसने सारे कॉन्सेप्ट भूल गए। वही दूसरा जो पर्सन है देखिएगा, ये भी आरआरबी का लिए प्रिपेयर कर रहा है, इसने भी आरआरबी का बनाया है कि मुझे आरआरबी करना है। स्टार्टिंग में इस बंदे का कितना था, 40% preparation मात्र, इसके तो 80% हो गए थे, इसके सिर्फ और सिर्फ 40% थे। लेकिन अब इसने क्या किया कि चलिए 40% हुए हैं, कोई दिक्कत नहीं है, मुझे रोज पढ़ना है, कंटिन्यूटी मुझे रखनी है, और धीरे धीरे करके 60% हो गया। फिर भी अब 60% है लेकिन पर्सन खुश नहीं है। अब ये पहुंच गया नवंबर के समय में। नवंबर के समय में जब सामने वाला पर्सन एंजॉय कर रहा था, पार्टी कर रहा था, इससे लग रहा था कि इसका पूरा कंप्लीट हो गया है, लेकिन इस पर्सन का भी कंप्लीट हो गया, नवंबर आते आते इसका भी कंप्लीट हो गया। लेकिन इसने सोचा कि नहीं, मैं इस खाली समय को पार्टीज करने के बजाय, मूवी जाने के बजाय मैं इस समय में रिवीजन करता हूँ और ऑनलाइन टेस्ट देता हूँ, जिससे मेरा आदत बनेगा और जो चीज़ें मैंने पढ़ी हुई हैं स्टार्टिंग में वो मुझे फिर से रिकॉल हो सके एग्ज़ाम वाले दिन। ये अगर आप करोगे तो डेफिनेटली आप एग्ज़ाम वाले दिन कंफ्यूजन से अपने आप को बचा सकते हो। और यही होता है लास्ट में, आरआरबी या किसी भी एग्ज़ाम में बैठो, क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो आपको कंफ्यूज कर देते हैं। तो कंफ्यूजन से अगर बचना है तो रिवीजन को अपनाना पड़ेगा जी, ठीक है। ये दो किताबें जो आपको स्क्रीन में देख, देखने को मिल रही हैं, ये किताबें आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी। एक है थ्योरी बुक और एक है यहाँ पर ऑब्जेक्टिव बुक। पूरी तरीके से कलर्ड बुक है, स्पेसिफिकली मेनली Pharmacist के लिए बनाया गया है। Pharmacist एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए इन किताबों को डिज़ाइन किया है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं। अब इन दोनों बुक को एक साथ पढ़ने का बेनिफिट क्या होगा, यहाँ से आपने थ्योरी पढ़ा, यहाँ से आपने पढ़ा टैबलेट, यहाँ से आपने पढ़ा कैप्सूल, और उसके बाद आपने इस किताब से देखा कि ऑल ओवर इंडिया में अभी तक जितने भी Pharmacist के एग्जाम हुए हैं उसमें टैबलेट से कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं, उसमें कैप्सूल से कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं। भैया बिल्कुल डेफिनेटली आपको ये आइडिया मिल जाएगा कि आपको करना क्या है, आपको पढ़ना क्या है, आपको कैसे अपना preparation करना है इन दो किताबों से। तो आप GDC CLASSES APP से देख सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको इसका link प्रोवाइड करवा दूंगा। आप जाकर इन किताबों को एक बार चेक कर सकते हैं, रिव्यू ले सकते हैं बिल्कुल।
और अच्छे तरीके से preparation करते हुए चलना, ठीक है। चलिए, मैं तो यही बोलूँगा आप सभी को ऑल द वेरी बेस्ट इस एग्जाम के लिए। बिल्कुल फाड़ दीजिए, अच्छे तरीके से पढ़ते हुए चलिए। किसी भी तरीके का डाउट है, किसी भी तरीके का क्वेरीज है, मेरे वीडियोस में आप कमेंट डाउन करते हुए चलना और ये वीडियो लाइक करना, शेयर करना, अपने फ्रेंड्स तक भी इसे ज़रूर से पहुंचाना और चैनल में नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके रखना, प्लस आइकन पर क्लिक करना ताकि सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स सबसे पहले आपके मोबाइल फ़ोन में पहुंच सके। ऑल द बेस्ट आप सभी को, अच्छे तरीके से पढ़ते हुए चलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you all of you.